स्वागत है सभी मित्रों का दुनिया के number one study channel study exam academy में। साथियों, रीजनिंग का अपना टॉपिक चल रहा था, पहले आकृतियों की गणना जो हमने पूरा कर लिया, और आज हमारा टॉपिक है पासा Dice. देखो, रीजनिंग में आकृतियों की गणना का तीन क्लास अपनी हुई थी, त्रिभुज, आयत और वर्ग, इन तीनों को कंप्लीट किया था। कोई भी एग्जाम में बैठ जाना आप, छोटे से कांस्टेबल से लेकर आर एस I S तक, आकृतियों की गणना में एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। आज हमारा टॉपिक है पासा। इसके अंदर इस क्लास को पूरा देखने के बाद पासे से संबंधित आपका किसी भी एग्जाम में, चाहे Patwaar हो, पुलिस हो, कोई भी एग्जाम हो, आपका कभी भी भविष्य में आगे प्रश्न गलत नहीं होगा। तो मित्रों, आज हम शुरू करते हैं अपनी क्लास। सबसे पहले ध्यान रखना कि पासा शुरू करने से पहले दो चीज़ का ध्यान रखना। पासा Dice दो प्रकार का होता है। पहला होता है साधारण पासा और दूसरा होता है मानक पासा। यहाँ हम सबसे पहले बात करेंगे मानक पासे की। एक बात और कि Rajasthan police कांस्टेबल और Patwaar के लिए स्पेशल अपनी रीजनिंग की क्लास शुरू हो गई है। रेगुलर हमेशा क्लास होगी, जितने भी मित्र हैं जुड़ जाएं, क्योंकि रीजनिंग की क्लास में आपका रीजनिंग के Rajasthan police कांस्टेबल में तीस नंबर की रीजनिंग आएगी। एक भी प्रश्न आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा, इस क्लास से बाहर नहीं जाएगा। मैं बात करूँ या मानक पासे की, तो देखो मित्रों, मानक पासे को समझने से पहले आपको इस Dice को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो पासे में कितने फलक होते हैं, तो पासे में छः फलक होते हैं। सभी को पता है कि पासे में छः फलक होते हैं। ये आपके सामने एक पासा है, इसमें आप देख सकते हैं कि छः फलक है। मैं यहाँ बात करूँ इस पासे की, तो देखो ये एक मानक पासा है या साधारण पासा, इसका हमें कैसे पता चलेगा? कई बार एग्जाम में एक ही पासा दिया होता है और इसका विपरीत पूछ लिया जाता है। पूछ लिया जाता है कि चार का विपरीत क्या होगा, पाँच या छः का विपरीत क्या होगा, इस प्रकार से सीधा एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो देखो मानक पासे में ध्यान रखना, मानक पासे में क्या होता है कि जो नज़दीकी जो सतह होती है, जो ऊपर हमें दिखाई दे रही है जो सतह चार, पाँच और छः, जो नज़दीकी जो सतह होती है, इन दोनों का योग कभी भी साथ नहीं होता है, ये ध्यान रखना। मानक पासे में क्या होगा, जो नज़दीकी जो दोनों सतह होगी ऊपर वाली पास वाली, इनका योग कभी भी साथ नहीं होगा। जैसे कि चार और पाँच को जोड़ा नौ हो रहा है, छः और पाँच को जोड़ा ग्यारह हो रहे हैं, छः और चार दस हो रहा है, यानी कि इसका मतलब इनका योग सात नहीं हो रहा है, तो ये मानक पासा है। इसका उल्टा साधारण पासा हो जाएगा। यदि ऊपर वाली दोनों सतहों का योग यदि मान लो कि सात हो रहा है, तो उसका मतलब वो पासा कौन सा है, वो साधारण पासा है। तो मानक पासे की बात करें तो यहाँ आपको पूछा जाएगा एग्जाम में कि चार का विपरीत क्या होगा।
चार का यदि विपरीत पूछा जाता है तो मानक पासे में आपको सात में से घटा लेना है, सात में से घटा लेना है। तो सात में से चार गया, पीछे तीन बचा, अतः चार का विपरीत कितना होगा, तीन होगा। यहाँ पूछा जाएगा एग्जाम में कि पाँच का विपरीत क्या है। यदि पाँच का विपरीत पूछा जाता है तो सात में से पाँच को घटा लेना है, अतः इसका विपरीत दो हो जाएगा। इसी प्रकार पूछा गया कि छः का विपरीत क्या होगा, तो सात में से छः घटाया तो पीछे एक बचा। इस प्रकार से मानक पासे में हम निकाल सकते हैं आसानी से। अब यहाँ बात करें दूसरा साधारण पासे की। मैं यहाँ साधारण पासे की बात करूँ तो देखो साधारण पासे में क्या होता है, बिल्कुल हम बेसिक से बढ़ेंगे ऊपर हाई लेवल तक। ये आपके सामने एक साधारण पासा है। साधारण पासे की सबसे पहले आपकी पहचान कैसे होगी, देखो इस प्रकार साधारण है या मानक है इसका पता हमें तभी करना है एग्जाम में जब यहाँ पर एक पासा दिया है और उसका विपरीत यदि पूछा जाता है। तो देखो इसमें हम क्या करेंगे कि जो नज़दीकी सतह हैं इनका योग सात होगा। जैसे मान लो तीन और चार है, इनको ऐड किया तो कितना हो रहा है, सात हो रहा है। अतः ये क्या है, एक मान साधारण पासा है। क्या है, साधारण पासा। तो साधारण पासे में देखो कैसे ज्ञात करते हैं। मान लो आपको इस चार का विपरीत पूछा जाता है, चार का विपरीत यदि पूछा जाता है साधारण पासे में, तो देखो चार का विपरीत क्या होगा, तो हम नहीं कि हमें सात में से नहीं घटाना है, हमें क्या करना है, जो यहाँ पर सतह बाहर दिखाई दे रही है इसके अलावा ऐसी सतह जो हमें दिखाई नहीं दे रही वो इसकी विपरीत होगी, क्योंकि जो नज़दीकी जो सतह होती है वो तो कभी पासे में विपरीत नहीं होती है, ये ध्यान रखना। नज़दीकी जो सतह होती है वो कभी भी विपरीत नहीं होगी। तो देखो चार, तो चार का क्या होगा, जो हमें दिखाई नहीं दे रही है, तो देखो पासे में से होती है एक दो तीन चार पाँच और छः, ये छः सतह होती है। तो यहाँ पर देखो तीन पाँच और चार दिखाई दे रहा है, तीन पाँच और चार में दिखाई दे रहा है, अतः चार का विपरीत क्या होगा, एक दो और छः। यानी हम निश्चित रूप से नहीं कह सकते कि इसका विपरीत कितना होगा, एक होगा, दो होगा या छः होगा। यदि इन तीनों में से इसका विपरीत होगा वो ऑप्शन के ऊपर निर्भर करेगा कि एग्जाम में ऑप्शन में नीचे क्या दिया हुआ है। उसी प्रकार मान लो पाँच का विपरीत आपको पूछा जाता है तो पाँच का विपरीत क्या होगा, पाँच का विपरीत एक दो और छः, इनमें से ही होगा पाँच का विपरीत। उसी प्रकार तीन का पूछा जाए तो इन तीनों में से होगा। इस प्रकार से ये तो हो गया एक पासे की बात करें तब। अब यदि दो पासे दे दी जाए तो किस प्रकार से करना है ये ध्यान रखना। अब आगे बात करते हैं दो पासों की।
यहाँ देखो इस यहाँ पर दो पासे दिए गए, पहले हमने एक पासे की बात की थी, तो यहाँ पर देखो दो पासे हैं। इसमें देखो क्या करना है इन दोनों पासों में, इसमें मान लो कि ये दोनों पासे आपको एग्जाम में दिए जाए और पूछ लिया जाए कि इस पाँच का विपरीत क्या होगा, इस पाँच का विपरीत क्या होगा, तो देखो क्या करना है इन दोनों में सबसे पहले आपको देखना है कि समान संख्या है क्या कोई। यहाँ पर देखो एक है तो इसमें भी यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है तो इसमें भी ये दो दिखाई दे रहे हैं, तो ये दोनों कट गए आपस में, इन दोनों को आपस में कट कर देना है। तो पीछे इधर क्या बचा, तीन बचा, अतः पाँच का विपरीत तीन हो जाएगा और तीन का विपरीत पाँच हो जाएगा और पाँच का विपरीत तीन हो जाएगा, अतः पाँच का विपरीत क्या होगा, तीन होगा। उसी प्रकार यहाँ देखो इसमें, इसमें देखो यहाँ पर ये चार है और इस पासे में भी यहाँ पर चार है, उसी प्रकार से इसमें तीन है और यहाँ पर तीन है, तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे, ये दोनों समान है वो ये कट जाएंगे। पीछे यहाँ बचा छः और पाँच, अतः छः का विपरीत क्या होगा, पाँच होगा। इस प्रकार से हम आगे बढ़ते हैं और भी और देखते हैं। इसमें मान लो इसी आकृति में, इसी आकृति में मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, इसी पासे के अंदर तो ये पासा दिया हुआ है, इसमें देखो यहाँ मैं कर देता हूँ ए, यहाँ बी और यहाँ सी, यहाँ करता हूँ डी, यहाँ सी और यहाँ पर बी, इस प्रकार से मैं कर देता हूँ। और आपको पूछ लिया जाए, आपको पूछ लिया जाए कि इस सी का विपरीत क्या होगा, या आपको पूछ लिया जाए इस बी का विपरीत क्या होगा। तो मान लो ए का विपरीत पूछ लें, हम ए का विपरीत करते हैं तो देखो ए बी सी डी इस प्रकार से दिए हो, चाहे गिनती दी हो, चाहे कोई बिंदु वगैरह कोई संकेत दिया हो, इससे हमें यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर ए का विपरीत निकालना है तो देखो कैसे करेंगे, यहाँ बी है तो इसमें भी यहाँ पर बी है, इस पासे में सी दिया हुआ है तो इसमें भी सी दिया हुआ है, अतः ए का विपरीत क्या होगा, डी हो जाएगा। ए का विपरीत क्या हो जाएगा, डी, जो पीछे बचेगा वही हो जाएगा। इसी प्रकार मान लो कि इस पासे में देखो, इसमें मान लो यहाँ पर ये इस प्रकार से बिंदु दिए हो, इस प्रकार से मान लो बिंदु दिए हो तो क्या करना है, तो ध्यान रखना समान को पहले काट देना। यदि कोई समान आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देखो दो बिंदु है तो यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर तीन है तो यहाँ पर भी तीन है, और यहाँ पर एक बिंदु है तो यहाँ पर भी मान लो एक बिंदु और कर देते हैं, चार कर देते हैं, तो यहाँ पर भी ये चार हो गया। अतः इस ए का विपरीत क्या होगा, जो पीछे बचेगा कटने के बाद वो उसका क्या हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा। इसी प्रकार से हम आगे और बढ़ते हैं, इसी थोड़ी डिफिकल्ट पर देखो उस पासे में तो देखो समान दिए हुए थे, यानी कि दो समान मिल रही थी संख्या। यहाँ पर इस पासे में देखो क्या करना है, ये अगली टाइप है, दूसरी टाइप, इसमें हमें क्या करना है, इसमें देखो यहाँ पर हम देखेंगे तो इसमें हम दोनों पासों में देखेंगे तो एक ही संख्या समान मिल रही है। जैसे देखो यहाँ पर ये दो ही है इस पासे में और यहाँ पर भी दो ही है, बाकी ये समान नहीं है, यानी इसमें एक ही संख्या समान है। तो इस प्रकार के पासे में हमें क्या करना है, मान लो यहाँ पर छः का विपरीत आपको पूछ लिया जाए कि छः का विपरीत क्या होगा, तो देखो ध्यान रखना यहाँ पर जो संख्या समान है दोनों में उनको लिखना है। जैसे यहाँ पर दो ही है तो दो को लिख लेते हैं। फिर हमें क्या करना है कि घड़ी की दिशा में चलना है। जिस प्रकार से ऐसे घड़ी चलती है उसी प्रकार से चलना है, यानी संख्या लिखते जाना है। जैसे कि यहाँ पर दो लिख लिया, अब दो के बाद में यहाँ आगे छः लिख लिया, फिर यहाँ पर आगे चार लिख लिया। उसी प्रकार यहाँ पर दो है तो दो के बाद एक लिख लिया, ये दो, ये दो के बाद एक लिख लिया। उसी प्रकार से एक के बाद यहाँ पर पाँच है तो पाँच लिख लिया। अब हमें यहाँ पर पूछा गया है कि छः का विपरीत कितना है, तो छः का विपरीत कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। छः का विपरीत एक हो जाएगा। उसी प्रकार चार का विपरीत पूछा जाए तो चार का पाँच हो जाएगा, पाँच का चार हो जाएगा। उसी प्रकार से दो का विपरीत पूछ लिया जाए तो क्या करोगे, दो का विपरीत देखो क्या होगा, वो होगा जो हमें यहाँ दिख नहीं रहा है। कौन सी संख्या हमें यहाँ दिख नहीं रही है, तो तीन नहीं दिख रहा है। बाकी देखो एक दो तीन चार पाँच सब दिख रहे हैं। यहाँ पर दो ही दो तो ये समान हो गए, तो विपरीत हो नहीं सकता, तो अतः दो का विपरीत कितना होगा, तीन होगा। उसी प्रकार से इन दोनों पासों में देखो इनमें क्या करना है, यहाँ पर हमें सी का विपरीत पूछा है क्या होगा, इस सी का विपरीत क्या होगा, तो यहाँ पर देखो एक संख्या समान मिल रही है, कौन सी संख्या मिल रही है, तो देखो यहाँ पर जो डी है ये यहाँ पर इसमें डी है और इसमें भी क्या है, ये डी है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डी लिख लेते हैं और फिर घड़ी की दिशा में चलते हैं, जिस प्रकार से घड़ी चलती है। तो यहाँ पर डी के बाद एफ आ गया, फिर यहाँ के एफ के बाद आगे ए आ गया, इनको लिख लिया। फिर यहाँ पर भी घड़ी की दिशा में चलते हैं, इस पासे में भी यहाँ पर सबसे पहले डी लिख लिया, यहाँ ए है बी है तो बी लिख लिया, और यहाँ पर बी के बाद सी है तो सी लिख लिया। अब हमें पूछा गया है कि सी का विपरीत क्या होगा, तो वह सी का विपरीत ए हो जाएगा। क्या होगा, जो सी के सामने है वो इसका विपरीत हो जाएगा, और एफ का विपरीत पूछा जाए तो एफ का विपरीत बी हो जाएगा।
और यदि डी का विपरीत पूछ लिया जाए तो देखो ए दिख रहा है, बी दिख रहा है, सी दिख रहा है, डी दिख रहा है, एफ दिख रहा है, लेकिन हमें ई नहीं दिख रहा है, तो डी का विपरीत क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। इसी प्रकार से कुछ आगे और देखते हैं। यहाँ देखो इसमें तीन पासे दिए हुए आपके सामने, और इनमें यदि पूछ लिया जाए कि एक का विपरीत क्या होगा, इस पासों में पूछ लिया जाए कि एक का विपरीत क्या होगा और तीन पासे दिए हैं आपके सामने, तो इस देखो इस टाइप में क्या करना है, ये ती, अपनी तीसरी टाइप है, इसमें देखो ध्यान रखना वही काम करना है कि घड़ी की दिशा में आगे बढ़ना है, लेकिन सबसे पहले इस पासे में और इन दोनों पासों में देखना है कि इनमें कोई संख्या समान है या नहीं है। तो देखो यहाँ पर पाँच है, इसमें पाँच नहीं है, एक है, इसमें भी एक नहीं है, चार है, लेकिन इसमें भी यहाँ पर चार है, यानी ये दोनों समान यहाँ पर मिल रहे हैं। तो इस पासे को भूल जाना है हमें, इस पासे को भूल जाना है, इन दोनों में समान मिल रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले इस पासे का हम लिख लेते हैं चार, फिर घड़ी की दिशा में चलना है इस प्रकार से, चार के आगे पाँच और पाँच के आगे एक, ये लिख लिया। उसी प्रकार इसमें देखो ये चार है तो सबसे पहले चार लिख लिया इसके नीचे, फिर यहाँ पर घड़ी की दिशा में चलते हैं तो आगे तीन आया, तीन को लिख लिया, फिर रास्ते में छः आया तो इस छः को लिख लिया। अब देखो हमें पूछा गया है कि ए का विपरीत क्या होगा, तो ए का विपरीत छः हो जाएगा, ए का विपरीत क्या होगा छः, अतः इसका राइट आंसर सिक्स होगा। उसी प्रकार यहाँ नीचे देखो इस यहाँ पर भी तीन पासे दिए हुए हैं और यहाँ पर पूछा गया कि तीन का विपरीत क्या होगा। तो सबसे पहले इन दोनों पासों को हम देखते हैं इनमें क्या समान है। तो यहाँ पर देखो इसमें दो ही है तो इसमें दो नहीं है, तीन है तो यहाँ पर भी तीन नहीं है, छः है तो इस पासे में भी छः नहीं है। तो फिर इस पहले को और तीसरे पासे को देखना है, तो इन दोनों को हम देखेंगे तो यहाँ पर देखो इसमें छः दिया हुआ है, इसमें भी छः है, यहाँ तीन है तो यहाँ पर भी तीन है। तो देखो इन तीन और छः दोनों कट हो जाएंगे, ये दोनों भी आपस में कट हो जाएंगे। तो पीछे यहाँ दो बचा तो दो का विपरीत क्या होगा, पाँच होगा। लेकिन हमें पूछा किसका है, तीन का विपरीत पूछा है, तो इस पासे को छोड़ दो, इससे नहीं होगा, इस पासे से देखते हैं। तो इसमें देखो एक है तो इसमें एक नहीं है, इसमें पाँच है तो इसमें भी यहाँ पर पाँच है, अतः इस दोनों में पाँच पाँच दोनों में समान मिल रहे हैं। तो सबसे पहले इसका यहाँ पर पाँच लिख लेते हैं। आगे चलते हैं घड़ी की दिशा में, तो पाँच के आगे एक, फिर यहाँ चार है तो यहाँ चार लिख लेते हैं। उसी प्रकार से पाँच के आगे यहाँ पर छः है तो पाँच के आगे छः लिख लेते हैं, और आगे तीन है तो तीन लिख लेते हैं। अब देखते हैं कि तीन का विपरीत, तो तीन का विपरीत यहाँ पर चार हो जाएगा, तीन का विपरीत क्या हो जाएगा, चार। यहाँ पर मान लो कि ये गिनती नहीं देके एबीसीडी दी जाती है तो सेम यही काम करना है। तो इस प्रकार से हम आगे और देखते हैं थोड़े। इसमें देखो इसमें चार पासे दिए गए हैं और पूछा गया है कि तीन का विपरीत क्या होगा। पहले हमने एक पासे की बात की, फिर दो पासों की की, फिर तीन पासों की की, अब चार पासों के बारे में चर्चा करेंगे। देखो इसमें पूछा गया है तीन का विपरीत क्या होगा, तो इसमें देखो क्या करना है, इसमें सबसे पहले देखना है कि इनमें से क्या कॉमन है दोनों पासों में। तो यहाँ पर देखो दो और तीन है, और इसमें देखो कोई कॉमन है तो इसमें तीन और एक कॉमन है, इसमें भी तीन और एक है, तो यहाँ पर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि दोनों कट हो जाएंगे, तीन से तीन एक और यहाँ पर तीन और एक, यहाँ पर दो और पाँच बचेगा, लेकिन हमें तीन का पूछा गया है। तो यहाँ पर देखो इससे और इससे देखते हैं तो इसमें देखो एक और दो है और तीन है, तो यहाँ पर भी देखो दो और तीन है, यहाँ पर भी दो और तीन समान है। लेकिन अगले इस पासे में देखें तो इसमें देखो दो और तीन, यहाँ पर दो ही है, चार है और छः है। इसमें देखो क्या होगा, यहाँ कोई समान है तो बिल्कुल यहाँ देखो दो ही है, इसमें दो ही है और इसमें भी यहाँ पर दो ही है। तो लिखते हैं वही घड़ी की दिशा में चलते हैं, दो का दो, दो के आगे तीन, फिर यहाँ पर एक का ये एक हो गया। उसी प्रकार यहाँ देखो, यहाँ दो ही है तो दो लिख लिया, आगे छः है तो छः और आगे चार। यहाँ हमें तीन का विपरीत पूछा गया है तो तीन का विपरीत हो गया छः। इस प्रकार से आगे और भी हम करेंगे इन चार पासों से रिलेटेड थोड़ा अभ्यास।